हेलो फ्रेंड, मैं अक्षय कुमार ढेंडवाल आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल नर्सिंग पाठशाला पे। फ्रेंड, अपन लोगों ने जो सब्जेक्ट स्टार्ट कर रखी थी वो थी अपनी कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग, जिसके अंदर अपन लोगों ने वैक्सीन अपना टॉपिक था वो स्टार्ट कर रखा था, जिसके बारे में अपन लोगों ने वैक्सीन के बारे में अच्छे से पढ़ाई कर ली थी। आज उसके बाद में अपन लोगों ने पढ़ा था बीसीजी के बारे में, फिर अपन लोगों ने मीजल्स के बारे में स्टडी कर ली थी। आज का अपना जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा DPT वैक्सीन के बारे में। आज का अपना जो टॉपिक रहेगा वो क्या रहेगा फ्रेंड, वो रहेगा DPT vaccine के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपन बात करेंगे फ्रेंड, DPT वैक्सीन होती है उसकी फुल फॉर्म क्या होती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपना क्वेश्चन बनता है, फर्स्ट ऑफ ऑल अपना क्वेश्चन बनेगा वो बनेगा फ्रेंड DPT से कि DPT जो होती है उसकी फुल फॉर्म क्या होती है, क्या होती है, डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टिटनेस। डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टिटनेस, ये अपने जो DPT वैक्सीन है उसकी फुल फॉर्म होती है। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये अपना बन चुका है फ्रेंड। यहाँ से नेक्स्ट अपन बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो रहेगा वो रहेगा कि ये जो वैक्सीन होती है वो किस फॉर्म में आती है। तो फ्रेंड अपन लोगों ने बात की थी बीसीजी के बारे में और मीजल्स के बारे में। तो ये दोनों जो थी वो किस फॉर्म में थी, पाउडर फॉर्म में थी। लेकिन बीसीजी की DPT की बात करें तो ये किस फॉर्म में होती है, लिक्विड फॉर्म में होती है फ्रेंड। किस फॉर्म में होती है, लिक्विड फॉर्म में होती है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं फ्रेंड, ये बात कर ली अपन लोगों ने इसकी फॉर्म की कि किस फॉर्म में होती है, तो लिक्विड फॉर्म में होती है। अब जो बात करेंगे वो करेंगे इसकी अमाउंट की। अमाउंट की अगर बात करें तो फ्रेंड कितनी होती है, zero point five M L. Amount की बात करें तो कितनी होती है, zero point five M L. Route की बात करें, रूट की बात करें तो कौन सा रूट होता है, I am in I am लगाते हैं फ्रेंड। इसको किस रूट के ऊपर लगाते हैं, IM. और वहीं अपन लोगों ने बीसीजी को कहाँ लगाया था, बीसीजी को लगाया था इंट्राडर्मल और मीजल्स को लगाया था सबक्यूटेनियस, ठीक है फ्रेंड। तो और इसको किस कहाँ लगाते हैं, इसको लगाते हैं IM, इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगाता है फ्रेंड इसका, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी जो डोज होती है वो कब कब लगाई जाती है, मतलब टाइमिंग की बात करते हैं। तो इसकी अब डोज की बात करें तो डोज क्या रहेगी इसकी, डोज फ्रेंड एक तो एक डोज लगती है फर्स्ट फर्स्ट जो डोज लगती है वो लगती है सिक्स वीक के ऊपर, ठीक है फ्रेंड। इसकी जो फर्स्ट डोज होती है वो कब लगती है, सिक्स वीक के ऊपर लगती है। सेकंड डोज की बात करें तो टेन वीक के ऊपर। सेकंड डोज कब लगती है फ्रेंड, सेकंड डोज लगती है टेन वीक के अंदर। और जो थर्ड डोज होती है वो लगती है फोर्टीन वीक के ऊपर। सेकंड डोज जो थर्ड डोज है वो लगती है फोर्टीन वीक के ऊपर। और जो फोर्थ डोज है वो कब लगेगी? फोर्थ डोज लगेगी फ्रेंड 16 टू 24 वीक के ऊपर, 16 टू 24 वीक के ऊपर। और फिफ्थ डोज की अपन बात करें वो कब लगेगी? वो लगेगी फिफ्थ टू सिक्स ईयर के ऊपर, ठीक है फ्रेंड। वो कब लगेगी? फिफ्थ टू सिक्स ईयर के ऊपर। तो अपन लोगों ने बात की फर्स्ट डोज कब लगेगी? सिक्स वीक के ऊपर, सेकंड टेन वीक के ऊपर, थर्ड लगेगी फोर्टीन वीक पे, फोर्थ लगेगी sixteen to twenty four week पे और फिफ्थ डोज होगी वो लगेगी फाइव टू सिक्स ईयर के ऊपर। तो फ्रेंड इसकी टोटल कितनी डोज लगती है? टोटल लगती है फाइव डोज। फर्स्ट लगती है सिक्स वीक पे, फिर टेन वीक पे, फिर फोर्टीन वीक पे, फिर सिक्सटीन टू ट्वेंटी फाइव और फिर फाइव टू सिक्स ईयर पे, ठीक है फ्रेंड। तो ये अपना छोटा सा टॉपिक था जो DPT के बारे में था फ्रेंड। इसके अलावा इसके अंदर से कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो बनता हो। DPT की जो अपन वैक्सीन होती है वो किसके लिए लगाते हैं? डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टिटनेस के लिए। और बात करें तो ये क्या है? ये कंबाइंड कंबाइंड वैक्सीन है फ्रेंड। कंबाइंड वैक्सीन क्यों है? क्योंकि इसके अंदर थ्री वैक्सीन एक साथ इन्वॉल्व की गई है, तो ये कंबाइंड वैक्सीन है। कौन सी? कंबाइंड killed vaccine होती है फ्रेंड, ये होती है कंबाइंड killed vaccine होती है, ठीक है फ्रेंड। तो बीसीजी DPT के अंदर इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन नहीं बनता है, तो अपना अभी तक बीसीजी, मीजल्स और DPT है वो कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट अपनी जो क्लास होगी वो होगी पोलियो के बारे में, पोलियो की जो वैक्सीन है उसके बारे में होगी फ्रेंड। क्लास कंप्लीट करने से पहले आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन है जो आप उसका आंसर है वो मेरे को कमेंट बॉक्स में दोगे। तो आंसर ये है कि जो बीसीजी की वैक्सीन होती है वो अपन कौन से आर्म पे लगाते हैं और मीजल्स की वैक्सीन है वो अपन कौन से आर्म के लगाते हैं, मतलब कौन सी साइड पे लगाते हैं। ये क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, आप इसका आंसर वो मेरे को कमेंट बॉक्स में या फिर हम हमारे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप करके दोगे, ठीक है friend. Thank you friend, class को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। क्लास अच्छी लगे तो क्लास को लाइक कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। Thank you.